हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपको एडेनियम के कुछ केयर के बारे में बताऊंगी। तो एडेनियम को फुल धूप चाहिए, यानी कि 5 से 6 घंटे की मिनिमम उसको सन लाइट चाहिए, तभी ये अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। और इसको टाइम टू टाइम आप खाद भी दे सकते हैं, यानी कि वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद सभी देंगे तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। अगर ये नहीं है तो आप DAP के 5-6 दाने डाल सकते हैं इसमें। ये मेरा बड़ा पॉट है इसलिए मुझे थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ता है। मैंने जब ये इसे पॉट किया था, जब भी इसे पॉट में डाला था, तभी ये मैंने मिट्टी तैयार की थी। मिट्टी में मैंने 60% रेत और 40% वर्मी कंपोस्ट मिलाया था, इसलिए मुझे अभी इसको खाद देने की ज़रूरत नहीं है। और हाँ, इसको ग्रो करने के लिए अच्छे से आपको प्रूनिंग करनी पड़ेगी। प्रूनिंग मीन्स के आपको ये कट करना पड़ेगा। देखिए मैं बताती हूँ आपको क्या, यहाँ से देखिए, यहाँ से मैंने कट किया है, देखा आपने, ये कट किया है तो यहाँ से ये ग्रो करेगा। ऐसे कितनी जगह से ग्रो करेगा अगर आप उसकी प्रूनिंग करेंगे तो। मगर इसका अभी सीज़न नहीं है तो अभी प्रूनिंग मत कीजिएगा, अभी इसका ग्रोइंग पीरियड है तो अभी ये ग्रो करेगा अच्छे से। तो देखिए कितना अच्छा हो गया है। और इसको पानी भी वीक में 1-2 बार आप दे सकते हैं, इससे ज़्यादा पानी देंगे तो रूट रोट का प्रॉब्लम होगा। ये सकुलेंट है इसलिए ये पानी कम ही लेता है और डेजर्ट रोज़ कहते हैं इसलिए इसको पानी कम देना, वीक में 2 बार पानी देंगे तो चलेगा। तो ये बेसिक केयर मैंने बताई है आपको एडेनियम के बारे में। अगर कोई और क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, मैं आप हो सके तो उसका आंसर दूँगी। और ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.